हेलो हाय एवरीवन, आप सभी लोगों को गुड इवनिंग। और कुछ लोग तो सो चुके होंगे, उनको गुड नाइट। आज थोड़ा सा लेट वीडियो डाल रही हूँ मैं क्योंकि शाम को हो नहीं पाया। तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया ही होंगे। और लंच लंच कह रही हूँ, डिनर वगैरह कर लिया होगा सभी लोगों ने। वीडियो थोड़ा सा लेट मिल रही है तो क्योंकि हो नहीं पाया था तो इस वजह से थोड़ा लेट है। तो अभी जो लोग जग रहे हैं वो लोग देख लें, और जो लोग नहीं देख पाएंगे वो सुबह देख लेंगे। पार्ट वन इसका हम लोग कल किया था हम लोगों ने, और पार्ट टू आज आज करेंगे। पूरे वन फिफ्टी क्वेश्चन थे इसमें और सेवेंटी फाइव हमने कर लिया है, सेवेंटी फाइव हम आज कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट आते हैं और फटाफट जो है डिस्कस करते हैं, क्योंकि वीडियो कितनी भी जल्दी जल्दी बताओ फिर भी चालीस पैंतालीस मिनट की हो ही जाती है। अब सारे आंसर उसमें हम देखेंगे तो जाहिर सी बात हो ही जाएगी, ठीक है। तो चलिए आज का हम लोग का पहला क्वेश्चन है, मतलब सेवेंटी सिक्स नंबर का। एक खाने का विकार जिसमें एक व्यक्ति बहुत अधिक भोजन खाता है और फिर स्वप्रेरित उल्टी व रेचक द्वारा शुद्धिकरण करता है, उसे क्या कहा जाता है? भुखमरी कहते हैं, एनोरेक्सिया नर्वोसा कहते हैं, मरास्मस कहते हैं या बुलिमिया नर्वोसा कहते हैं, ठीक है। इसमें आपको एक कीवर्ड पकड़ना है कि स्व क्या भोजन भी अधिक खाता है और फिर तुरंत उल्टी भी कर देता है, तो ऐसे को क्या बोला जाएगा? तो ये एक ईटिंग डिसऑर्डर होता है आपका। तो इस ईटिंग डिसऑर्डर को हम लोग बोलते हैं बुलिमिया नर्वोसा, ठीक है। क्या बोलते हैं? बुलिमिया नर्वोसा। अगर यहाँ पे क्वेश्चन ये होता कि व्यक्ति बहुत कम कम खाता है और बहुत एक्सेस मात्रा में एक्सरसाइज भी करता है, है ना, बहुत डाइटिंग भी करता है, कोई भी सोशल इनविटेशन होता है या कोई भी पार्टी होती है तो उसमें जाने से भी अवॉइड करता है, तो ऐसे डिसऑर्डर को हम लोग एनोरेक्सिया नर्वोसा बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें बुलिमिया नर्वोसा में यही होता है, दोनों में यही डिफरेंस है कि बुलिमिया में व्यक्ति अधिक खाता है और तुरंत वो क्या करता है, वॉमिटिंग भी कर देता है, ठीक है। इसके बाद फिर सेवेंटी सेवन नंबर का क्वेश्चन है कि किशोरावस्था की विशेषताएं होती है। एडोलसेंस की बात करें आपकी, तो ये क्या है कि इमोशनल टर्म जो है टर्मोइल है, यानी कि एक संवेगात्मक उथल पुथल की अवस्था है। तो ये बात बिल्कुल आपकी सही है। इस अवस्था के दौरान यौन विकास होता है, सेक्सुअल जो है करेक्टरिस्टिक क्या कह सकते हो आपकी, सेक्सुअल डेवलपमेंट होता है। यह अपनी पहचान खोजने की एक अवस्था है, बिल्कुल सही बात है। इस टाइम हम लोग अपनी कोई ना कोई एक ऐसा करियर चूज करते हैं, फिर उसी करियर के आधार पर हम हम अपनी पूरी एक आइडेंटिटी बना लेते हैं, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो होगा आपका फोर नंबर का, ठीक है, मतलब कि ऑल ऑफ द अबव, ये जितनी चारों हैं आपकी सभी विशेषताएं हैं, ठीक है। एक सेकेंड, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक गृहिणी जो सतर्कतापूर्वक परिवार के लिए भोजन की व्यवस्था बना रही है, भोजन की योजना बना रही है, इसमें से वह कौन से मानव संसाधन का उपयोग कर रही है? तो कौन से संसाधन का कर रही है? सतर्कतापूर्वक, बड़े सचेत होकर के, आप जो है बड़ा कॉन्शियस होकर के प्लानिंग कर रही है वो, तो वो क्या होगा? आ, मतलब इसमें कौन से मानव संसाधन का उपयोग हो रहा है, पैसे का, ज्ञान का, समय का या सामग्री का? तो जाहिर सी बात है जब वो कॉन्शियसली बना रही है तो इसका मतलब है कि वो अपने नॉलेज का, अपने दिमाग का यूज़ कर रही है, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे सेकंड नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, यानी कि ज्ञान, आपका नॉलेज, ठीक है। फिर दूसरा क्वेश्चन है कि जांच योजना को नियंत्रित करने के किस चरण में की जाती है, मतलब कि जो आपकी चेकिंग होती है वो जो क्या बोलते हैं प्लान के कौन से स्टेज में आती है। तो जो आपकी जांच होती है, मतलब जांच योजना को नियंत्रित करने के आपकी ये दूसरे चरण में आता है, ठीक है। कौन से में आता है? दूसरे चरण में। यहाँ, यहाँ पर आपका दूसरा नंबर सेकेंड फेज वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ओके। फिर दूसरा है अस्सी वाला कि मतलब imaginary audience is related to, मतलब कि काल्पनिक श्रोता दर्शक संबंधित हैं संवे-, संवेदी गामक अवस्था से, किशोरावस्था से, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था से या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था से। तो आपकी जो ये, अ, क्या बोलते हैं, ये जो स-, काल्पनिक श्रोता दर्शक होते हैं वो आपका एडोलसेंस से जो है मतलब रिलेट, रिलेटेड वर्ड है ये, ठीक है। बाकी आपको दिख रहा होगा sensory motor, concrete operational stage और प्री ऑपरेशनल स्टेज, इसमें, अ, इसमें ये आपके पियाजे का जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट का सिद्धांत है उसकी स्टेजेस हैं, ठीक है। तीन स्टेजेस यहाँ पे दी हुई हैं, चौथी उनकी फॉर्मल ऑपरेशनल वाली अवस्था होती है, ओके। फिर बहुत आसान क्वेश्चन है 81 वाला कि वयस्कों में विटामिन डी की कमी को क्या कहते हैं? रिकेट्स, ऑस्टियोमलेशिया, स्कर्वी, बेरी बेरी। तो जाहिर सी बात है ऑस्टियोमलेशिया कहते हैं। और इसी में एक और टर्म होता है, अ, ऑस्टियोपोरोसिस, जो आपकी कैल्शियम और विटामिन डी की कमी से हो जाता है, या फिर आप उसको सिर्फ कैल्शियम की कमी से भी कह सकते हो। ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या है? हड्डियों में क्या होता है, पोर्स हो जाते हैं, ठीक है, बोन्स में पोर्स हो जाते हैं और हड्डियां जरा सा भी चोट लगने पे टूट सकती हैं, इस वजह से उसको <coughs> सॉरी उसको ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। बाकी रिकेट्स भी आपका विटामिन डी की कमी से होता है, लेकिन वो बच्चों में होता है, ठीक है। इसके बाद जो स्कर्वी है आपका वो विटामिन सी की कमी है, और बेरी बेरी आपकी क्या विटामिन बी वन की कमी है। फिर दूसरा क्वेश्चन हम लोगों का कि 2020 निन आईसीएमआर के अनुसार एक सामान्य भारतीय महिला के प्रोटीन की प्रस्तावित आहारी मात्रा क्या है? 46 ग्राम पर डे या फिर 50 ग्राम पर डे या 48 ग्राम पर डे या फिर आपका 49 ग्राम। तो आपका जो एक महिला है उसको 46 ग्राम पर डे प्रोटीन की आवश्यकता प्रस्तावित करी गई है, किसके द्वारा? आईसीएमआर ने 2020 में जो आपका आईडिया आया है उसके द्वारा, ठीक है। और इसके बाद क्या कहते हैं, फिर दूसरा क्वेश्चन है बच्चों में प्यार और सुरक्षा की कमी का क्या परिणाम हो सकता है? मतलब अगर बच्चे को आप बहुत ज़्यादा लव एंड सिक्योरिटी नहीं दे रहे हो तो बच्चे को क्या उसका रिजल्ट हो सकता है? अंगूठा चूसना यानी thumb sucking, excessive anger, fear, विनाशकारी विचार। तो इसमें जो बच्चे में परिणाम आएगा उसका क्या आएगा? अंगूठा चूसना, ठीक है, बच्चे थंब सकिंग करने लग जाते हैं इस वजह से। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है 84 यानी कि चौरासी नंबर का, प्रसार शिक्षा के लिए विराट संपर्क निम्न के द्वारा किया जा सकता है। एजुकेशनल टूर यानी कि शैक्षिक यात्रा, डेमोन्स्ट्रेशन यानी कि प्रदर्शन, रेडियो का रेडियो या फिर उपयुक्त सभी। इसमें देखिए विराट संपर्क की बात करें, एक तरीके से आप मास अप्रोच की बात हो रही है, ठीक है। तो मास अप्रोच की बात हो रही है तो इसमें जो आपका ऑप्शन होगा वो होगा रेडियो, क्योंकि रेडियो में आप कोई भी प्रोग्राम या कोई भी न्यूज़ कर देते हैं तो उसमें एक बड़ी बड़ी ही तादाद में जो जनसंख्या होती है वहाँ तक उसकी न्यूज़ या कोई भी जानकारी पहुँचाई जा सकती है। फिर हम लोगों का पचासी नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपसे डॉकरा इसको बोलते हैं और डॉकरा का आपसे फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। तो इसमें जो इसका फुल फॉर्म होगा development of women and children in rural areas, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड वाला एक सॉरी यहाँ पर जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है आपका development of women and children in rural areas, ठीक है, सेकंड नंबर वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। और ये आया कब था आपका? 1982 में। जो डॉकरा है वो कब आया था? 1982 में, ठीक है। फिर दूसरा है कि कैम्ब्रिक तथा पॉपलिन में प्रयुक्त बुनाई है, ट्विल बुनाई है, प्लेन बुनाई है, बास्केट बुनाई है या सैटिन बुनाई है। तो जो कैम्ब्रिक और पॉपलिन है आपका, उसमें आपकी प्लेन बुनाई होती है। कौन सी बुनाई होती है? प्लेन बुनाई, ठीक है। एक सेकेंड आप लोग होल्ड करना, थोड़ा होल्ड यानी कि वेट करना।
हाँ फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तासी नंबर वाला, यौन प्रजनन आर्थिक एवं शैक्षणिक परिवार के चार बुनियादी कार्य हैं, ये किसके द्वारा सुझाए गए हैं, ठीक है। तो आपके बेल हैं, वोगल हैं या मर्डॉक हैं या फिर आपके मेलविल जे हर्सकोविट्स हैं, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मतलब चार बुनियादी कार्य जो बताए गए हैं वो किसके द्वारा बताए गए, जो आपके मर्डोक थे इन्होंने परिवार के ये चार बुनियादी कार्य बताए हैं आपके, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, यदि किसी व्यक्ति को अपने कार्यस्थल से वेतन के अतिरिक्त मुफ्त आवास जैसे अतिरिक्त लाभ मिलते हैं तो वह किस प्रकार की आय होगी? आप समझ पा रहे हैं, मान लीजिए आप गवर्नमेंट जॉब में हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में हैं या आर्मी में हैं, तो आपको अपनी जॉब के साथ वेतन तो मिलता ही है और वेतन के साथ साथ आपको रहने के लिए घर भी मिल रहा है, तो जो आपको घर मिल रहा है वो किस तरह की आय होगी? आपकी मनी इनकम होगी या रियल डायरेक्ट इनकम होगी या रियल इनडायरेक्ट इनकम होगी या आपकी साइकिक इनकम होगी, ठीक है। तो देखिए इसमें मनी और साइकिक इनकम तो आप तुरंत हटा देंगे, ठीक है। और इसमें जो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा वो आपका करेक्ट हो जाएगा वास्तविक अप्रत्यक्ष आय, ठीक है, क्योंकि जो आपकी वास्तविक प्रत्यक्ष आय होती है वो एक निश्चित समय के लिए और एक निश्चित मतलब अमाउंट में मिलती है, ठीक है, तो वो आपकी रियल इनकम हो जाती है। और ये वाली भी आपकी रियल ही है लेकिन ये इनडायरेक्ट इनकम है आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है हमारा, किसी रंग की चमक या नीरसता का तात्पर्य निम्न में से है। ये आपका कलर से क्वेश्चन है, तो आपका ह्यू होगा, मूल्य होगा या तीव्रता होगा, ठीक है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें देखिए चमक और यानी कि आपके ब्राइटनेस और डलनेस की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट हो जाएगा वो होगा आपका ब्राइटनेस, मतलब आपका तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी हो जाएगा, जिसको हम लोग क्रोमा भी बोलते हैं, ठीक है। और जो ह्यू है आपका वो किसी कलर के नाम को दर्शाता है, ठीक है। आप कह सकते हो कि कूलनेस और हॉटनेस को, ठीक है, क्योंकि हम लोग कलर को मतलब कलर की हॉटनेस और कलर की जो कूलनेस होती है उससे देख करके हम लोग अंदाज़ा लगा लेते हैं कि कलर का कौन सा कलर होगा। जैसे रेड कलर है तो उसको हम लोग वार्म कलर में रखते हैं, ग्रीन कलर है तो उसको जो है ठंडे कलर में रखते हैं, ठीक है। यहाँ पर थर्ड वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर हम लोग का दूसरा क्वेश्चन है नाइनटी नंबर का, भारत सरकार ने किस वर्ष में राष्ट्रीय घेंघा नियंत्रण कार्यक्रम शुरू किया था? मतलब कि आपका जो नेशनल गोइटर कंट्रोल प्रोग्राम था वो आपका कब आया था? सीधे ऑप्शन पे आते हैं, वो आपका आएगा सीधे 1962 में, ठीक है। फिर हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश लोगों का एक समूह है जो एक भौगोलिक क्षेत्र में रह रहते हैं और जीवन यापन करने के उद्देश्य से एक दूसरे में रुचि रखते हैं। तो इसको क्या कहेंगे? ऑर्गेनाइजेशन कहेंगे या फिर कम्युनिटी कहेंगे, फैमिली कहेंगे या ग्रुप कहेंगे? तो आपको समझ आ गया होगा कि एक ही भौगोलिक क्षेत्र में रहते हैं और जीवन यापन का जो उनका उद्देश्य है वो भी एक दूसरे में रुचि रखते हैं। तो ऐसा कहाँ होता है? कम्युनिटी में होता है, इस वजह से हम लोग इसको समुदाय कहेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी आपका सेकंड नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन से अधिनियम के अंतर्गत दो अलग धर्मों एवं समुदायों के बीच, समुदायों के व्यक्तियों के बीच विवाह के अनुष्ठापन और रजिस्ट्रीकरण के प्रावधान दिए गए हैं? कौन सा इसमें वो है कि जिससे मतलब जो लोग अलग अलग समुदाय के व्यक्ति हैं तो वो क्या कर सकते हैं, विवाह के, विवाह मतलब अपना कर सकते हैं, ठीक है, अलग अलग रिलीजन, रिलीजन में या अलग अलग कम्युनिटी में। इसमें जो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि विशेष विवाह अधिनियम, ठीक है, जो उन्नीस सौ चौंसठ में आपका आया था। ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, स्पेशल मैरिज एक्ट 1954, ठीक है। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक रेशों में सम्मिलित किए जाते हैं कपास, लिनन और नायलॉन, कपास, डेक्रॉन और कपास, या फिर आपका कपास, लिनन और रेशम। तो जो आपका सही ऑप्शन है वो उसी को हम तुरंत पकड़ लेते हैं। थर्ड वाला आपका सही हो जाएगा, ये वाला कॉटन, लिनन और सिल्क, ये आपके किसमें, ये आपके नेचुरल फाइबर्स में आते हैं। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान किस सिद्धांत पर आधारित है? यानी कि जो advance organiser model is based on which theory. तो थ्योरी ऑफ रीइंफोर्समेंट है, या आपका theory of meaningful verbal learning है, या आपका थ्योरी ऑफ कंडीशनिंग है, या थ्योरी ऑफ मोटिवेशन है, ठीक है। तो ये जो आपका रीइंफोर्समेंट है, कंडीशनिंग है, मोटिवेशन है, ये सब नहीं आएगा इसमें, ठीक है। इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो आपका सेकंड वाला होगा, यानी कि theory of meaningful verbal learning, ठीक है। सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा और ये वाला आपका इधर करेक्ट होगा, थर्ड। ओके, नेक्स्ट है फिर से कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित पौधे से लिनन प्राप्त होता है, कॉटन के पौधे से, सहतूत के पौधे से, फ्लैक्स के या नारियल के। तो ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, लिनन कहाँ से आपके फ्लैक्स के तने से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। इसके बाद फिर आपका है, और शहतूत आपका रेशम, उस पर रेशम के कीड़े पाले जाते हैं, कॉटन आपका कॉटन ही है, नारियल आपका नारियल है, ठीक है। आईसीआर का आपसे फुल फॉर्म पूछ रहे हैं, तो आईसीआर का फुल फॉर्म आप लोग जानते ही हैं, Indian council of agriculture research. तो सीधे यहाँ पर थर्ड पे आ जाइए, ठीक है, बिना मतलब हम समय नहीं बर्बाद करेंगे। फिर हम लोग का दूसरा क्वेश्चन है, डैश को एक विशेष समय के लोगों में बड़े समूह द्वारा स्वीकार की गई शैली के रूप में परिभाषित किया गया है। तो आपका फैशन होगा, रुझान है, अपील है, या सनक या फिर फैड है। यहाँ पर भी देख सकते हैं आप लोग कि मतलब एक विशेष समय में है ना, एक ऐसा टाइम आएगा जिसमें एक बड़े ग्रुप के द्वारा एक कोई ऐसा स्टाइल आता है जिसको सब लोग बहुत अच्छे से एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, जाहिर सी बात है फैशन ही कहेंगे, और फैशन ही कहते ही हैं, ठीक है। आजकल ये चीज़ बड़ी फैशन में है, इस तरीके का बोलते हैं हम लोग। फिर हम लोग का 98 नंबर का क्वेश्चन है, डैश ने यह सुझाव दिया कि इड, ईगो और सुपर ईगो व्यक्तित्व के तीन भाग हैं, सिगमंड फ्रॉयड, जीन पियाजे, एरिक एरिक्सन, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। सिगमंड फ्रॉयड का नाम सब लोग जानते हैं और इनकी जो ये पर्सनालिटी के थ्री ट्रेट्स बताई इन्होंने, इड, ईगम, सॉरी इड, ईगो और सुपर ईगो, ठीक है। जीन पियाजे का कॉग्निटिव डेवलपमेंट का सिद्धांत आपको पता ही है, जिन्होंने चार, चार स्टेजेस दी, और एरिक एरिक्सन का आपको साइकोसोशल थ्योरी वो भी आपको पता ही है, जिसमें आठ स्टेजेस हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है 98 का, अच्छा ये आ, मुझे लग रहा है हाँ ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, इसको यहाँ भी सॉल्व कर लेते हैं। फिर इस पे आते हैं अब 99 पे, निम्नलिखित पदों में से कौन सा सक्रिय अनुबंधन से संबंधित नहीं है? आपसे नहीं पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है? नहीं, तो आपका शेपिंग होगा, इंसाइट होगा, इसके बाद आप या फिर आपका रीइंफोर्समेंट होगा या एक्सटेंशन होगा, यानी कि विलोपन। इसमें जो इन्होंने आंसर बताया है वो इन्होंने बताया है ये इंसाइट वाला, ठीक है। तो अब इनके हिसाब से ही हम चल रहे हैं, तो हम यहाँ पर इनके हिसाब वाला ही आंसर करेंगे, ठीक है। फिर हंड्रेड नंबर पे है कि निम्नलिखित में से कौन सा जॉनसन एवं जॉनसन द्वारा पहचाना गया सहकारी अधिगम का एक तत्व है? तो वो कौन सा है आपका? वर्चुअल इंटरेक्शन है, या फिर आपका पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस है, या आपका लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी है, या आपका लेस कम्युनिकेशन है। इसमें जो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा वो होगा आपका सकारात्मक अन्योन्य आश्रय, मतलब कि पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस, ठीक है। यहाँ पर भी आपका सेकंड नंबर का ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर आपका जो है 101 क्वेश्चन है कि पैनल चर्चा में दर्शकों का सामना करने वाले अर्धवृत्त में कुल डैश विशेषज्ञ बैठते हैं, दो से चार बैठते हैं, चार से छः, छः से आठ या आठ से दस। इसमें जो बैठते हैं आपके कितने बैठते हैं, चार से छः लोग बैठते हैं। Okay, second number option correct होगा यहाँ पे, ठीक। फिर आते हैं फिर आते हैं 102 पर कि चिकनी फिनिश के साथ कपड़े का उत्पादन करने के लिए एक आवश्यक प्रारंभिक प्रक्रियाओं में से एक है। तो कौन सी, यहाँ फिनिशिंग के बारे में आपसे बात हो रही है, तो सिंजिंग है, ब्लीचिंग है, टेंटरिंग है या नक्काशी है। इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा आपकी सिंजिंग परिसज्जा होगी। कौन सी, सिंजिंग परिसज्जा, ठीक है, इसको हिंदी में भी यही बोलते हैं। फिर हम लोग का 103 नंबर का है कि आवास के स्थान वितरण के योजना बनाते समय निम्नलिखित नहीं होना चाहिए। ना यहाँ से पूछा जा रहा है आपसे, फिर से आपको ना आपको देख लेना है। तो ना यहाँ पर जो पूछा जाएगा बाहरी दृश्य के साथ घर के भीतर भी एकांतता होनी चाहिए, तो ये बात बिल्कुल सही होनी भी चाहिए। फर्नीचर, दरवाजे और खिड़कियों के उचित स्थान क्या होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। समय और ऊर्जा की बर्बादी को कम करने के लिए सघन कार्य क्षेत्र, ठीक है। इसमें जो आपका पूछ रहे हैं कि समय और बर्बादी, मतलब समय और ऊर्जा की बर्बादी ना हो, इस वजह से वर्क स्पेस जो कैसा हो, मतलब अच्छा रहे, ठीक है, वर्क स्पेस यहाँ पर तो मुझे लगता है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि कमरों के, सॉरी नेक्स्ट ऑप्शन है कि कमरों के आकार आयताकार होने की जगह वर्गाकार होनी चाहिए। तो इसमें जो इन्होंने आंसर दिया वो इन्होंने फोर दिया है। फोर समझ के क्या दिया है, क्योंकि देखिए आपको भी इसमें पढ़ के पता चलेगा इसमें थर्ड वाला ऑप्शन सही होना चाहिए, क्योंकि देखिए लिखा हुआ है compact working space to minimise wastage of time and energy. कोई बात नहीं, इन्होंने जो आंसर दिया है इसमें फोर वाला ही दिया तो ठीक है, हम फोर के साथ ही जाएंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जितने भी आंसर है वो एज पर आंसर की कर रहे हैं, ठीक है। तो फोर, फोर ऑप्शन को आप भी करेक्ट मान के चलो। फिर नेक्स्ट है सी आई से तात्पर्य है, तो सी आई का फुल फॉर्म इसमें पूछ रहा है आपसे, computer assist, computer assisted intelligence या फिर कंप्यूटर एनालाइज्ड इंटेलिजेंस या कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शन। तो जिसका फुल फॉर्म होगा कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शन, ठीक है, थर्ड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। फिर नेक्स्ट है समेकित बाल विकास योजना पूछ रहे हैं, आईसीडीएस आपसे पूछ रहे हैं, तो आईसीडीएस आपको बताना ही नहीं है, 1975 में आया था, हर किसी को रटा हुआ है ये, ठीक है। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में गृह विज्ञान शिक्षा प्रदान करने वाला पहला संस्थान स्थापित हुआ था 1932 में, ये आपको पता ही होगा, 1932 में हुआ था, लेडी इरविन कॉलेज दिल्ली में स्थापना हुई थी इसकी, ओके। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन के साथ जाएंगे। फिर नेक्स्ट है 107 नंबर का क्वेश्चन की पितृसत्तात्मक परिवार वे हैं जहाँ पर माँ का अधिकार सर्वोच्च है, परिवार का वंश पिता के द्वारा होता है, या परिवार के मुखिया माता और दोनों, मतलब माता पिता दोनों होते हैं, या उपरोक्त में से दोनों। तो यहाँ पर आपको पता होगा, आपसे एक तो पेट्रियार्कल फैमिली के बारे में पूछ रहा है, तो पेट्रियार्कल फैमिली में क्या होता है, परिवार का वंश पिता के द्वारा होता है, ठीक है। और आपके इंडिया में ज़्यादातर पेट्रियार्कल फैमिलीज ही हैं अभी, ठीक है, बदलाव हो रहे हैं लेकिन काफ़ी धीरे धीरे हो रहे हैं, तो इस वजह से आप रिलेट कर सकते हो। नेक्स्ट है, एक निश्चित अवधि के लिए दी गई आय में खर्च करने और बचत करने की एक योजना है, बैलेंस शीट है, आय विवरण है, या बजट है, या आय विवरण है, ठीक है। तो यहाँ पर होगा बजट, जाहिर सी बात है जो आपको पैसा दिया जाए जितना, उसमें आप क्या करो, प्लान भी कर लो, थोड़ा सा बचा भी लो, तो ये योजना कहलाती है आपकी बजट। फिर नेक्स्ट है, अच्छी रोशनी के लिए, आ, हाँ एक सेकेंड, एक सेकेंड आपको वेट करना पड़ेगा। अच्छी रोशनी के लिए, हाँ ठीक है, इसमें पूछ रहा है आपसे अच्छी रोशनी के लिए आवश्यक ल्यूमेन की संख्या की गणना की जाती है, ठीक है। तो इसमें पूछ रहे हैं कि अच्छी मतलब पर्याप्त रोशनी के लिए, ठीक है, तो आवश्यक ल्यूमेन संख्या की गणना कैसे करी जाती है? कमरे का क्षेत्रफल वर्ग फुट इंटू ल्यूमेन आवश्यकता प्रति वर्ग फुट, ठीक है। तो इसमें हम लोग सेकंड ऑप्शन के साथ जाएंगे, एक सेकंड सॉरी, इसमें किसके साथ जाएंगे? सेकंड ऑप्शन के साथ, यानी कि कमरे का जो क्षेत्रफल है वो वर्ग फुट में इंटू ल्यूमेन आवश्यकता प्रति वर्ग फुट, ठीक है। सेकंड ऑप्शन के साथ जाएंगे, area of room square feet into lumen required per square foot, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है, बिल ग्लेजर द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर तीन हज़ार से अधिक डिजाइन तत्वों की लाइब्रेरी के साथ अधिक विवरण की पिक्शनरी प्रस्तुत करता है। तो ये कौन है जो इस तरह का सॉफ्टवेयर विकसित करते हैं, कौ-, कौन सा इसमें है आपका? स्नैप फासुन है या मोडा सी ए डी है या मॉडेबिलिटी है या ऑटो सी ए डी है। इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा हम लोगों का वो होगा स्नैप फासुन, ठीक है, ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मतलब वन नंबर का। नेक्स्ट है, उद्यमिता विकास के लिए प्रेरणा निम्न पर आधारित हो सकती है, रचनात्मकता यानी क्रिएटिविटी, इनोवेटिवनेस यानी कि नई सोच, या सक्सेसफुल वुमेन एंटरप्रेन्योर, या फिर आपका ऑल ऑफ द अबव यानी कि उपरोक्त सभी। तो इसमें जो, अ, प्रेरणा पर आधारित होगा वो सभी आपके होंगे, ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि जो कोई एंटरप्रेन्योर है उसके पास थोड़ा इनोवेटिव माइंड भी होना चाहिए और क्रिएटिव भी होना चाहिए और एक, अम, वुमेन एंटरप्रेन्योर वाला उसके अंदर एक क्वालिटी भी होनी चाहिए, ठीक है। तो डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन कोशिका झिल्ली का प्रमुख वसा में घुलनशील ऑक्सीकरण रोधी है, यानी कि which vitamin is major lipid soluble antioxidant in cell membrane. Hindi में शायद आपको पढ़ के ना समझ आया, पर इंग्लिश में देखिए एंटीऑक्सीडेंट इन सेल मेम्ब्रेन, तो कुछ सोचना ही नहीं है, सीधे आपको विटामिन ई के साथ जाना है, ठीक है, क्योंकि विटामिन ई क्या करता है, आपके जो, अ, सेल मेम्ब्रेन होती है उसको क्या करता है, अच्छे से मेंटेन रखता है, ठीक है। फिर हम लोगों का है नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंखों का रंग, चेहरे की विशेषताएं और आमतौर पर किस चीज़ से प्रभावित होती हैं? वातावरण से, वंशानुक्रम से, परिपक्वता से या विकास से? बिल्कुल सही बात है, आपकी आंखों का रंग, आपके चेहरे की बनावट, आपके आंखों, हाँ मतलब आपकी हाइट है ना, आपकी पर्सनालिटी, ये सभी चीज़ें जो होती हैं कहीं ना कहीं तक एक हद तक, मतलब एक लिमिट तक आपके हेरिडिटी यानी कि आपके वंशानुक्रम से जो है रिलेट करती हैं। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह दिशा जिसमें विकास सिर से शुरू होकर पैरों की ओर बढ़ता है क्या कहलाता है? मतलब कि हेड टू, ये देखिए head and progress towards feet, ठीक है। तो ये वाला जो आपका डेवलपमेंट होता है वो कहाँ से क्या, वो कहलाता है आपका सफेलोकॉडल, ठीक है। तो सफेलोकॉडल की तरफ जाएंगे फोर नंबर ऑप्शन के साथ। और अगर प्रॉक्सिमोडिस्टल होता तो प्रॉक्सिमोडिस्टल में क्या होता है, जो है सेंट्रल टू पेरीफेरी डेवलपमेंट होता है आपके शरीर का, मतलब शरीर के जो मध्य भाग है उनमें डेवलपमेंट पहले होता है और जो आखिरी के छोर है उनमें बाद में होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा गृह विज्ञान का नाम है, ये वाला क्वेश्चन है हम लोगों का। तो कौन सा है, होम इकोनॉमिक्स भी है, डोमेस्टिक साइंस भी है, हाउस होल्ड आर्ट्स भी है और ये तीनों नाम है मतलब, तो यहाँ पर भी आपका फोर नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 116 नंबर का, वह स्तर जो रैखिक आयतन और द्रव्यमान मापन में आंका जाता है वो उसको क्या कहलाए, कहलाएगा वो? गुणात्मक स्तर, लचीला स्तर या मात्रात्मक स्तर या व्यक्तिपरक स्तर, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, देखिए रैखिक मतलब कि यहाँ पर लीनियर है, वॉल्यूम है और मास मेजर है, तो आप तरीके से मेजर कर सकते हैं। तो मेजर जिस चीज़ों को किया जा सकता है उसको हम लोग मात्रात्मक में रख, मतलब मात्रात्मक लेवल में रखते हैं उसको, ठीक है, मात्रात्मक स्टैंडर्ड में। ऐसे हम लोगों ने जब ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अभी कल वाले उसमें एक क्वेश्चन आया था तो उसमें मैंने आपको बताया था कि जो आपकी ग्रोथ होती है उसको हम लोग क्वांटिटेटिव, मतलब उसकी जो ग्रोथ होती है उसको क्वांटिटेटिव कैटेगरी में रखा जाता है और जो आपका डेवलपमेंट होता है वो क्वालिटेटिव में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि जो ग्रोथ होती है उनको आप लोग क्वांटिटी में मेजर कर सकते हैं, क्वांटिटी में उसको काउंट कर सकते हैं हम लोग कि कितने किलोग्राम वेट बढ़ा, कितने सेंटीमीटर या कितने इंच हाइट बढ़ी है ना, तो इस वजह से क्वांटिटेटिव। फिर नेक्स्ट है triglyceride, cholesterol, esters, phospholipids and apolipoprotein मिलकर ग्लोब्यूल्स बनाते हैं और वो क्या वो किस में, मतलब क्या जाने जाते हैं वो? बाइल्स है या फिर आपका जाइमोजेंस है या आपका काइम है या काइलोमाइक्रोन्स है, ठीक है। तो बाइल आपको पता है बाइल जूस होता है जो आपका निकलता है, लिवर बनाता है। इसके बाद काइम आपका क्या है, फूड होता है, है ना, फूड का जो हम लोग च्यू कर लेते हैं बिल्कुल खाना, मतलब जब आपके आप चबा लेते हैं तो जो बन जाता है वो आपके पेट में जा, जाता है तो उसको काइम कहते हैं। और जब अच्छे से पच, अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है तो उसको काइल कहते हैं। और जब आप अपने मुंह में डालते हैं तो खाना जब थोड़ा सा आप चबाते हैं वो गोला सा बन जाता है तो उसको बोलस बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये सब आपसे पूछ रहा है कि इन सभी चीज़ों को एक साथ जब कर दिया जाएगा और ये सभी मिलकर ग्लोब्यूल्स बनाते हैं, इनको क्या, इनको कहा जाता है काइलोमाइक्रोन्स, ठीक है। क्या कहा जाता है? काइलोमाइक्रोन्स। फोर नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है ग्राफिक्स, पाठ, वीडियो, ध्वनि और एनिमेशन के संयोजन वाली सूचना क्या कहलाती है? बहुआयामी यानी कि मल्टीफेसेट या फिर मल्टी प्रोग्राम या मल्टीमीडिया या मल्टी प्रोसेस। तो ये क्या कहलाती है? इतनी सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं मल्टीमीडिया। क्या बोलेंगे? थर्ड वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है vitamin E is also called as an, मतलब कि विटामिन ई को और अन्य किसी नाम से भी जाना जाता है, किससे? तो जो आपका एंटी कोगुलेटरी विटामिन है, एंटी रेगुलेटरी विटामिन है या एंटी स्टेरिलिटी विटामिन है। इसको जो विटामिन ई होता है उसको एंटी स्टेरिलिटी विटामिन भी कहते हैं। एंटी स्टेरिलिटी विटामिन का मतलब क्या है कि ये बांझपन के आ, मतलब बांझपन से ये बचाता है एक तरीके से, ठीक है। और जो आपका एंटी कोगुलेटरी विटामिन है वो आपका विटामिन के होता है, क्योंकि वो क्या करता है, आ, एक सेकेंड, नहीं एंटी कोगुलेटरी में नहीं आएगा क्योंकि विटामिन के तो जो है ब्लड को क्लॉट करने में मदद करता है, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे ये वाला थर्ड वाला ही सही होगा। फिर अब हम लोगों का दूसरा है पार्चुनेट पीरियड पूछ रहा है आपसे, period of parturition covers dash during after birth, मतलब कि जो पार्चुनेट का अवधि काल होता है वो जन्म के पश्चात कितना होता है, एक से दो सप्ताह या पंद्रह से तीस मिनट या एक से दस मिनट या पैंतालीस से साठ मिनट। तो पार्चुनेट पीरियड जो होता है आपका वो पंद्रह से तीस मिनट का होता है। अगर यहाँ पर सिर्फ तीस मिनट दिया गया होता तब भी आप उसके साथ जा सकते थे। फिर है शारीरिक थकान निम्न निम्न कारणों द्वारा होती है, नीरसता से, लैक्टिक एसिड का जमा होना, निराशा से या कौशल में कमी। तो जो आपका लैक्टिक एसिड जब आपकी मसल्स में एक्यूमुलेट हो जाता है तो हमें थकान होने लग जाती है, ठीक है। तो एक्यूमुलेशन ऑफ लैक्टिक एसिड, ठीक है।
फिर हमारा परिधान के भागों का परस्पर और पूरे परिधान से संबंध डैश कहलाता है। मतलब कि जो relationship of parts of a garment to an one and another and to the whole garment, मतलब कि आपकी पूरी ड्रेस का जो पार्ट होता है वो एक दूसरे से जो पूरा एक बैलेंस बनाता है उसको क्या कहा जाता है, परस्पर, है ना, उसको बोला जाता है प्रपोर्शन, यानी कि आपका अनुपात बोलते हैं उसको। सेकंड के साथ जाएंगे, क्योंकि देखिए क्या कर रहा है, परस्पर और पूरे परिधान से संबंध कहलाता है ना। जब आपके परिधान में सभी चीज़ें, जो उसके डिज़ाइन है, उसके जो आपने उसमें अगर अलग से कुछ डिज़ाइन या कुछ सजावट कर रखी है, सभी चीज़ें, उसकी लंबाई चौड़ाई है ना, सब कुछ एक अच्छे प्रपोर्शन में रहेगा, तभी आपका जो गारमेंट होगा वो पहनने में अच्छा लगेगा। नेक्स्ट है फिर से, दो या दो से अधिक रंगीन धागों को एक साथ ट्विस्ट करके तैयार किया गया धागा कौन सा है? स्पाइरल धागा है, स्लब धागा है, ग्रेंडल धागा है या फ्लॉक धागा है। इसमें जो आपका ग्रेंडल यान होता है वो इस तरीके का होता है, ठीक है। कई सारे धागों को एक साथ उनमें मतलब बना दिया जाता है ट्विस्ट करके, ठीक है। और ग्रेंडल यान एक तरीके का आपका क्या है, ये नॉवेल्टी यान के उसमें आता है क्योंकि ये सजावटी धागा होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हम लोगों का fat soluble vitamin involve in blood coagulation is, मतलब कि वसा में घुलनशील विटामिन जो रक्त स्कंदन के लिए ज़रूरी होता है, तो इसको भी नहीं बताना है आपको, विटामिन के होता है ये फोर नंबर का, ठीक है। फिर है embroidery of Karnataka is called, Karnataka की जो कसीदाकारी है वो क्या कहलाती है? कांथा, चंबा, कसूती, फुलकारी। जाहिर सी बात है कसूरी कसूती कहलाती है, फुलकारी पंजाब की है, कांथा आपके बंगाल का है, चंबा रुमाल आपकी हिमाचल प्रदेश की है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा प्रबंधन का तत्व नहीं है, नहीं की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें आपका वर्क है यानी कि कार्य है, वर्कर यानी कि कार्यकर्ता है, वर्क ऑर्गेनाइजेशन यानी कि कार्य संस्था है, वर्क प्लेस यानी कि कार्यस्थान है। इसमें जो नहीं की बात कर रहा है आपसे कि ऊर्जा मतलब ऊर्जा प्रबंधन का तत्व नहीं है, वो आपका होगा कार्य संस्था, ठीक है। कार्य संस्था का इसमें कोई काम नहीं है, यानी कि वर्क ऑर्गेनाइजेशन का। फिर नेक्स्ट है एक फैशन चक्र में वह चरण जहाँ शैली को स्वीकृति मिलती है क्या कहलाता है? मतलब कोई एक मान लीजिए कोई स्टाइल आई, कोई एक शैली आई कपड़े में, तो उसको सब लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, सबको सब लोग उसको यूज़ कर रहे हैं, पहन रहे हैं, है ना। उस टर्म को हम लोग क्या कहेंगे? परिचय कहेंगे, वृद्धि कहेंगे, शिखर कहेंगे या पतन कहेंगे। तो ऐसे में क्या होता है ना कि जब फैशन को सब लोग स्वीकार कर रहे होते हैं तो उसको बोला जाता है राइज। क्या राइज, या, यानी कि जो फैशन आया है वो बहुत तेज़ी से लोग उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि वो धीरे धीरे आप ये कह सकते हो कि उसमें ग्रोथ हो रही है, वृद्धि हो रही है उसकी, ठीक है। तो इसके लिए जो टर्म यूज़ करेंगे वो करेंगे राइज, ओके। फिर नेक्स्ट है मामा, नाना, दादा, ये जो इस तरह के आ, मतलब बच्चा बोलता है इसको किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? रोने की आवाज़ यानी कि क्राइंग साउंड, बैबलिंग साउंड या फिर जेस्चर या फिर आपके कूइंग साउंड। तो ये चीज़ें जो की गई हैं बच्चों में, मामा, दादा, नाना, ये सब होती है बैबलिंग आवाज़ होती है, बैबलिंग साउंड होते हैं, ठीक है। तो इसको बैबलिंग स्टेज बोलते हैं जिसमें बच्चा एक चीज़ को मतलब ऐसे बोलता है। फिर है बचपन में ज़्यादातर वजन डैश बढ़ने से होता है, मतलब जो आपके बेबी वुड है उसमें वजन किस चीज़ से इंक्रीज होता है? ऊतक में प्रोटीन यानी कि प्रोटीन जो होती है वो ऊतक में ज़्यादा एक्यूमुलेट होने लगती है, या ऊतक में ग्लाइकोजन, या ऊतक में वसा, या ऊतक में हीमोग्लोबिन। तो जो होता क्या है कि जो फैट होता है वो बच्चों के टिश्यूज़ में धीरे धीरे जो है जमा होने लगता है, तो उस वजह से बच्चों का वेट बढ़ता है, ठीक है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, यहाँ पर आपका सेकेंड।
फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक संरचनाओं के लिए प्रयुक्त शब्द को कहते हैं। तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, क्या कहते हैं जीन पियाजे के उसको? मनोवैज्ञानिक उपकरण कहते हैं, यानी कि साइकोलॉजिकल टूल्स, या फिर एसिमिलेशन यानी कि आत्मसातकरण, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, या फिर स्कीमा। तो इनके कहने का मतलब यह है कि आपके दिमाग में, हमारे माइंड में जो कई सारी नॉलेज के पॉकेट्स होते हैं आप कह सकते हो, या छोटे छोटे कई सारे टर्म्स हैं, जितने भी टर्म्स आप जानते हैं इन, और वो सारे टर्म्स आपके दिमाग में फीड हैं, ठीक है, आपके दिमाग में उन सभी का एक स्ट्रक्चर बना हुआ है। जैसे मैं अगर आपसे कह दूँ कि गार्डन, तो आप गार्डन का नाम लेते ही आपके दिमाग में क्या आ गया होगा? हरी भरी घास, पेड़ पौधे, पार्क, इस तरीके का आपके दिमाग में आ गया होगा। मैं आपसे कह दूँ मॉल, तो आपको मॉल का नाम आते ही आपको कोई ऐसे दिख गया होगा, बड़े बड़े शॉपिंग, मतलब कई लोग शॉपिंग कर रहे हैं, है ना, कोई सेल्फी ले रहा है, कोई लोग शॉपिंग कर रहे हैं, वहाँ पे बहुत सारी लाइट्स हैं, डेकोरेशन है, आपके दिमाग में आ जाएगा। ये सब क्या है, इसको एक तरीके से आप बोल सकते हो स्ट्रक्चर है आपके दिमाग में नॉलेज का। ये सब चीज़ें आप जानते हैं जो आपके दिमाग में ऑलरेडी फीड है। इसके लिए जो जन जीन पियाजे ने टर्म दिया था वो दिया था उन्होंने स्कीमा। क्या दिया था? स्कीमा, ठीक है। फोर के साथ जाएंगे, फोर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रणाली उपागम में संवेदन के लिए पाठ्यचर्या का उदाहरण है। क्या है आपका? In system approach to instruction the curriculum is an example of. तो इसमें जो एग्जाम्पल ऑफ है किसका है? इनपुट का है, आउटपुट का है, प्रोसेस का है या एनवायरनमेंट का है? तो कहने का मतलब प्रणाली उपगम में जो आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं बच्चों को, एक तरीके से कह सकते हो, एक ऐसे आप ऐसी एक अप्रोच आप अपना रहे हैं जिसमें क्या आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, समझ रहे हैं आप, मतलब अनुदेशन दे रहे हैं एक तरीके से बच्चों को, एक तरीके से आप आ, कह सकते हो आप वही मतलब इंस्ट्रक्शन देना, आप हिंदी में जो भी आप समझ लो। तो ये जो सिस्टम है इसके लिए क्या टर्म दिया जाएगा? जब बच्चों को हम इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, हम उनके अंदर कुछ ना कुछ इनपुट कर रहे हैं, ठीक है, बता रहे हैं उनको कि ये चीज़ें होंगी और ये आपको करना है, ओके। तो वन के साथ जाएंगे, यानी कि अब इसमें अदा लिखा हुआ है, फिलहाल आप लोग वन के साथ जाओ। एक मिनट, बहुत गंदा हो गया, मैं अच्छे से लिख देती हूँ। ये इसमें आपका स्कीमा होगा, इसमें आपका अदा होगा, यानी कि इनपुट। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे कि जो आपका क्या कहते हैं पिंजर ग्राफ्स होता है वो कौन सी उम्र तक विकसित होता है आपका, ठीक है। तो आ, एक सेकेंड आप लोग रुकना। हाँ, तो इसमें आपका जो ये है पिंजर ग्राफ्स कौन सी उम्र तक विकसित होता है, छः माह, बारह माह, अठारह माह या चौदह माह। इसमें जो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा वो होगा आपका बारह माह, ठीक है, मतलब कि बारह मंथ में ये चीज़ डेवलप होने लग जाती है बच्चों में। पिंजर ग्राफ्स क्या होता है कि मतलब जो बच्चा होता है वो अपनी फोर फिंगर और मिडिल फिंगर और अपने थंब को, इन तीनों को मतलब एक साथ करके किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर पकड़ता है तो वो चीज़ होती है आपके पिंजर ग्रास, ग्रास्प, ठीक है। ग्रास्प मतलब क्या होता है, पकड़ना किसी चीज़ को। तो यहाँ पर ये आपका जो ट्वेल्व मंथ है ये आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, परीक्षा में नकल करने वाले एक विद्यार्थी का कहना है कि सभी परीक्षा में नकल कर रहे थे, विद्यार्थी द्वारा किस समायोजन युक्ति का प्रयोग किया जा रहा है? ये आपका क्वेश्चन है डिफेंस मैकेनिज्म से, ठीक है। तो डिफेंस मैकेनिज्म हम लोगों ने पढ़ा था, रिग्रेशन, इसके बाद आपका सब्लिमेशन, प्रोजेक्शन, ये तरह तरह के वो थे, ठीक है। तो इसमें जो रैशनलाइजेशन, इसमें आपको पूछना कौन सा होगा, प्रतिगमन यानी कि रिग्रेशन होगा, आइडेंटिफिकेशन यानी कि तादात्मीकरण होगा, प्रोजेक्शन यानी कि प्रक्षेपण होगा, सब्लिमेशन यानी कि उदात्तीकरण होगा।
तो आपको कीवर्ड पकड़ना है और थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि सभी लोग, उसने बच्चे ने क्या कहा, जब उससे कहा गया कि तुम न, तुम क्यों नकल कर रहे हो, तो उस बच्चे ने कहा मैं ही थोड़ी ना कर रहा था, सारे लोग कर रहे थे। एक तरीके से क्या किया उसने, जो वो खुद कर रहा था वही सारी चीज़ उसने दूसरों के ऊपर भी कह दिया उससे, मतलब कि दूसरों को, दूसरों के बारे में भी उसने वही चीज़ कह दी। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा वो होगा आपका प्रक्षेपण, यानी कि प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन उसने अपनी ही वो जो आ, कह सकते हो आप कि जो हरकत, जो काम वो कर रहा था वही उसने दूसरों के ऊपर भी डाल दिया। तो ये क्या होता है, अपने अपनी चीज़ों को दूसरे के ऊपर डाल देना, ये क्या होता है, प्रोजेक्शन होता है, ठीक है। तो ये मतलब यहाँ पर प्रोजेक्शन डिफेंस मैकेनिज्म का यूज़ करके उसने अपने आप को बचाया, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, भूनने और पकाने की एक संयुक्त विधि है, यानी कि combined method of roasting and stewing. तो इसमें आपको पता ही होगा फूड ये कुकिंग मेथड से क्वेश्चन हम लोगों का, और जहाँ पर हम दो कुकिंग मेथड का यूज़ करते हैं, मतलब कंबाइंड जो कुकिंग मेथड होता है उसको क्या बोला जाता है, पोचिंग, ब्रेजिंग, ग्रिलिंग या ब्रॉयलिंग। उसको बोलते हैं ब्रेजिंग। क्या बोलते हैं, ब्रेजिंग। ब्रेजिंग का बहुत अच्छा उदाहरण है आपका, जैसे मान लीजिए कि आपने सेवई को पहले रोस्ट किया, फिर आपने उसको बॉईल किया। इसके बाद फिर इस तरीके की सब्जी का भी हो सकता है, ग्रेवी वाली, कि पहले आपने उसको हल्का सा आपने ऑयल डाला और या कह सकते हैं कि सॉटी किया थोड़ा आपने, और इसके बाद फिर उसको क्या किया, बॉईल कर किया आपने, या फिर सिमरिंग मेथड से आपने उसको पकाया, ठीक है। एग्जाम में कभी कभी इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। फिर नेक्स्ट है, वनस्पति मूल के खाद्य पदार्थों में कौन से, कौन सा पानी में घुलनशील विटामिन उपस्थित नहीं होता है, मतलब कि which water soluble vitamin is not present in food of vegetables origin. मतलब कि वनस्पति जो आपके वेजिटेबल क्या कह सकते हैं उसको, हाँ मतलब कि वनस्पतिक खाद्य पदार्थ आपके हैं जो, उनमें ये प्रेजेंट नहीं होता है, इनमें से कौन सा विटामिन है ऐसा वाटर सोल्यूबल। तो इसमें आपका thiamine, folic acid, cyanocobalamin, pyridoxine सभी आपके वाटर सोल्यूबल विटामिन है और बी टू के ग्रुप्स हैं ये, ठीक है। तो इसमें जो आपसे पूछ रहा है कि वनस्पति मूल में नहीं पाया जाएगा, वो आपका होता है साइनोकोबाल्मिन, और साइनोकोबाल्मिन आपका क्या है, बी ट्वेल्व। क्या है, बी ट्वेल्व को ही हम लोग साइनोकोबाल्मिन कहते हैं। और इसमें जो है कोबाल्ट जो होता है, कोबाल्ट का कितना परसेंट होता है, इसमें कोबाल्ट इसका एक पदार्थ होता है, तो उसमें फोर परसेंट कोबाल्ट पाया जाता है। और इस ये जो खाद्य, ये जो विटामिन होता है आपका, ये आपके नॉन वेजिटेरियन सोर्सेज में पाया जाता है, ठीक है, या कह सकते हो आप थोड़ा मतलब कि एक तरीके से वेजिटेरियन फूड में नहीं पाया जाता, ठीक है, नॉन वेजिटेरियन सोर्स में ही ये पाया जाता है। तो ये हो गया हम लोगों का साइनोकोबाल्मिन। फिर नेक्स्ट है कठपुतली के प्रकार है, तो hand puppet, string puppet, rod and shadow puppet या ऑल ऑफ द अबव. तो ये तो आपको पता ही होगा, ऑल ऑफ द अबव सभी पपेट के बारे में हमने पढ़ाई था अभी उस दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका डैश पर दिया जाता है और डैश से बचाव करता है। तो बीसीजी का टीका कब दिया जाता है, जन्म पर दिया जाता है, और कौन से डिजीज के लिए, क्षय रोग के लिए। इसमें ऑप्शन पे क्या जाएंगे, एट बर्थ एंड ट्यूबरक्लोसिस। तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा आ, क्या बोलते हैं इसमें आपका एट बर्थ, यानी कि जन्म के समय दिया जाता है बच्चे को, और किस रोग से बचाव देता है आपका, ट्यूबरक्लोसिस से। और बीसीजी का फुल फॉर्म क्या है, बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिर है, अब खत्म होने वाला, परेशान नहीं होना आपको जल्दी। फिर आपका है अंकुरण संबंधी निम्नलिखित में से कौन था, कौन सा कथन आपका गलत पूछ रहा है, ठीक है, गलत कौन सा दे जो स्प्राउटिंग, स्प्राउटिंग करी जाती है, तो क्या कह सकते हैं इसको आप लोग, हाँ ये क्या करता है, स्टार्च को सरल कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित करता है। क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है, क्योंकि ये क्या करता है, स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित कर देता है। इसके बाद फिर आवश्यक और गैर आवश्यक अमीनो अम्ल का अनुपात नहीं बदलता है। फिर दूसरा है, मतलब थर्ड नंबर का है ये वाला, कि इस प्रक्रिया के दौरान निष्क्रिय एंजाइम सक्रिय हो जाते हैं। तो ये बात भी बिल्कुल सही है कि एंजाइम जो माल्टेज एंजाइम होता है वो भी आपका, सॉरी अमाइलेज जो होता है वो एक्टिव हो जाता है, और अमाइलेज एंजाइम ही, अमाइलेज एंजाइम के एक्टिवेट होने की वजह से ही जो आपका स्टार्च है वो माल्टोज में परिवर्तित हो जाता है। इसके बाद है कि टैनिन और फाइटेट इस प्रक्रिया में टूट जाते हैं, तो बिल्कुल ये भी बात सही है। लेकिन इसमें जो सेकंड वाला है आपका, the ratio of essential and sorry essential to non essential amino acid does not change, ऐसी बात नहीं, वो वो चीज़ें भी थोड़ा थोड़े अमाउंट में चेंज हो जाती हैं, क्योंकि जर्मिनेशन या फिर स्प्राउटिंग का पूरा कॉन्सेप्ट यही होता है कि जो कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं, मतलब कॉम्प्लेक्स न्यूट्रिएंट्स हैं आपके, उनको या कह सकते हो कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस हैं जो, उनको एक ईजी फॉर्म में वो कन्वर्ट कर देता है। समझ गए आप? इसी वजह से इसमें ये बोला जाता है कि जब अगर आप किसी चीज़ को जर्मिनेट करके खाते हैं तो उसकी जो डाइजेस्टिबिलिटी रेट है वो बढ़ जाता है। इस वजह से यहाँ पर जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो आपका ये वाला करेक्ट होगा, यानी कि इसमें नहीं पूछ रहा है आपसे, ठीक है, इनकरेक्ट कौन सा है, ये वाला आपका इनकरेक्ट है। ओके, अब आते हैं इस पर, हरलॉक के अनुसार पूर्व बाल्यावस्था की अवधि क्या है? आपसे चाइल्डहुड, अर्ली चाइल्डहुड का पूछ रहे हैं कि हरलॉक के हिसाब से कौन सा दिया गया है, जन्म से एक वर्ष, एक से दो वर्ष, सात से दस वर्ष या दो से छः वर्ष। तो ये भी आपको पता ही होगा, दो से छः वर्ष की जो अवस्था होती है वो आपकी अर्ली चाइल्डहुड है, छः से बारह आपकी लेटर चाइल्डहुड है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, शाकाहारी भोजन के पैकेज पर, पैकेज पर कौन सा प्रतीक बना होता है? तो ये भी आपको पता ही होगा। तो भूरा रंग का जो, क्या कहते हैं, भूरा रंग का जो इसमें सही है वही मैं बता देती हूँ। इसमें देखिए क्या होता है, जो हरा रंग का घेरा होता है या हरे रंग की बिंदी होती है वो जिस पे बना होता है, इसका मतलब है कि वो जो भोजन है वो शुद्ध रूप से शाकाहारी है, ठीक है। और जो आपका नॉन वेजिटेरियन होता है उस पर क्या कहते हैं, पहले उस पर भी ऐसा सर्कल बन के आता था, ठीक है, मतलब गोल गोल ही बिंदी होती थी उसकी रेड कलर की, लेकिन अब उसको ट्रायंगल कर दिया गया। क्या कर दिया गया? ट्रायंगल के रूप में, मतलब इस तरीके से, ठीक है, ये ट्रायंगल के रूप में। अब ये जो होता है ट्रायंगल वाला अगर जो बना है आपका वो नॉन वेजिटेरियन के उसमें आता है, ठीक है। और जो ये वाला आएगा वो तो भाई इस तरीके से हरे कलर का गोल सी ऐसी बिंदी होगी, ठीक है। तो हरा वाला ये बताता है कि शाकाहारी है और जो रेड वाला है वो बताता है मांसाहारी, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, वह खाद्य पदार्थ जो एक विशिष्ट सबस्ट्रेट के रूप में प्रीबायोटिक्स के विकास को बढ़ावा देता है उसको क्या कहते हैं? तो मतलब कि the food that promote to growth of prebiotics in the form of specific substrates are called antibiotics, sorry antibodies या पॉलीफिनॉल्स या प्रीबायोटिक्स या आपके फाइटोस्टेरॉल। तो जो आपका इसमें टर्म दिया गया है कि जो प्रोबायोटिक्स के विकास को बढ़ावा देते हैं उसमें जो आपका होता है वो आता होगा आपका प्रीबायोटिक्स। प्रीबायोटिक्स में आपका जैसे योगर्ट हो गया और क्या कहते हैं और भी कई चीज़ें, योगर्ट स्पेशली यूज़ किया जाता है प्रीबायोटिक्स के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा थ्री ऑप्शन करेक्ट हो गया। फिर है प्रबंधन नहीं है, मैनेजमेंट के बारे में पूछ रहा है, नहीं की बात कर रहा है। लक्ष्य प्राप्ति के लिए योजना आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन होता है, बिल्कुल होता है। आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, बिल्कुल होती है। हमारे पास जो रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं उनका यूज़ करके हम अपनी नीड्स को, अपने गोल को अचीव करते हैं, तो ये भी सही होगा आपका। केवल संसाधनों का खर्च, तो क्या ऐसा होता है कि हम सिर्फ रिसोर्सेज को खर्च किए जाते हैं, एक्सपेंड करते हैं? ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। इस वजह से यहाँ पे नहीं वाले ऑप्शन में थर्ड वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
और फोर्थ ऑप्शन है आपका निर्णयों की श्रृंखला। तो बिल्कुल सही बात है, हम इसको एक डिसीजन लेते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें आपके प्रबंधन में आएंगी, लेकिन जो आपका सिर्फ संसाधनों का खर्चा है वो इसमें नहीं आएगा। फिर नेक्स्ट है हम लोग का लिनोलिक अम्ल जो होता है निम्नलिखित का उदाहरण है, मोनोसैकेराइड का, विटामिन का, आवश्यक वसीय अम्ल का या अनावश्यक वसीय अम्ल का। तो इसमें जो आपका लिनोलेइक की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, लिनोलेइक। तो लिनोलेइक जो आपका है ओमेगा सिक्स है, क्या है, ओमेगा सिक्स, और लिनोलेनिक आपका ओमेगा थ्री है। तो ये एक तरीके का आवश्यक वसीय अम्ल है, यानी कि एसेंशियल फैटी एसिड के कैटेगरी में आता है, ठीक है। यहाँ पर ये ऑप्शन करेक्ट हो गया। मोनोसैकेराइड तो आपका कार्बोहाइड्रेट है जिसमें आपके ग्लूकोज और गैलेक्टोज और ये सब आते हैं, ठीक है। फिर है आपका वृद्धि, देखिए फिर से पूछा है ग्रोथ रेफर्स टू चेंज, कौन सा चेंज, गुणात्मक, मात्रात्मक, गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों या कोई नहीं। तो आपको देखिए वृद्धि की बात करा तो वृद्धि आपकी क्या होगी, क्वांटिटेटिव होगी, मात्रा में, ठीक है। आप काउंट कर सकते हैं कितने किलोग्राम वेट बढ़ा है। फिर नेक्स्ट है, यदि कोई बच्चा भोजन को मुंह से बाहर निकालने का इशारा करता है तो इसका मतलब क्या है, कि वो भूखा है या संतुष्ट है या भूखा नहीं है, उठाया उठाया जाना चाहता है, गीला और ठंडा है। तो जाहिर सी बात है अगर बच्चा मुंह से बार बार इगल दे रहा है या इशारा कर रहा है कि मुझे नहीं चाहिए, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो सेटिस्फाइड है, उसको भूख नहीं लगी हुई है। फिर फुल फॉर्म पूछ रहा है आपसे ट्राइसेम का, तो ट्राइसेम का फुल फॉर्म आपका क्या होगा, training of rural youth for self employment. ये हो गया आपका ये वाला क्वेश्चन, सेकंड वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया, स्वरोजगार के लिए ग्रामीण युवकों का प्रशिक्षण, ठीक है। फिर आता है एक सौ सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन कि एक वयस्क में कुल दैनिक ऊर्जा व्यय के अवयव हैं क्या है, आधारी चयापचय यानी कि आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट है, या आपका थर्मोजेनेसिस है, या फिजिकल एक्टिविटी है, या ऑल ऑफ द एबव है। इसमें जो आंसर करेक्ट होगा ऑल ऑफ द एबव, ठीक है। बेसल मेटाबॉलिक रेट आप जानते ही हैं। थर्मोजेनेसिस का मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति के शरीर में जब भोजन का ब्रेकडाउन हो रहा है या उसके शरीर में आ, कह सकते हो आप कि उसके शरीर से निकलने वाली जो ऊर्जा है या उसके शरीर से निकलने वाली जो उष्मा है उस चीज़ को थर्मोजेनेसिस बोला जाता है। और ये एक इस तरीके का यंत्र माना, यंत्र नहीं कह सकते आप कि पूरा सिस्टम एक समझ लीजिए आप, पूरी बॉडी ही हमारी एक सिस्टम है। तो ये मतलब ऐसा होता है कि आपके शरीर का जो तापमान होता है उसको अच्छे से बैलेंस करने में मदद करता है, ठीक है, थर्मोजेनेसिस ये टर्म बोलते हैं इसको। और दूसरा टर्म यही हो गया कि आपके बॉडी से क्या करता है कि मतलब जो आपके बॉडी से हीट प्रोड्यूस होती है जब आपका कह सकते हो कि फूड का ब्रेकडाउन होता है या आपके ऊर्जा मिलती है आपके शरीर को, तो हमारे बॉडी से एक ऊर्जा मतलब उष्मा निकलती है, उस चीज़ को थर्मोजेनेसिस बोला जाता है। और जब उष्मा निकलेगी तो जाहिर सी बात है बॉडी का टेम्परेचर क्या होगा, आपका बैलेंस रहेगा। तो उसके लिए आपका ये जो टर्म है थर्मोजेनेसिस वो यूज़ किया जाता है। फिर नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा चलाई गई एक सेवानिवृत्ति लाभ योजना कौन सी है? प्रोविडेंट फंड स्कीम है, इंश्योरेंस पॉलिसी है, या फिर आपका यूनिट ट्रस्ट यूनिट ट्रस्ट है, या फिर आपका शेयर्स है। इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा आपका कौन सा होगा, भविष्य निधि योजना यानी कि प्रोविडेंट फंड स्कीम है, जिसको आप लोग नॉर्मल भाषा में पीएफ कहते हैं, प्रोविडेंट फंड। आजकल ये गवर्नमेंट के लिए भी है और जो अब तो उनके लिए भी जो लोग प्राइवेट एम्प्लॉय हैं उनके लिए भी है ये अवेलेबल, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपका 149 का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा गोलमैन के संवेगात्मक बुद्धि प्रतिमान का एक घटक है? एम्पैथी है, कॉग्निटिव है, रिजिडिटी है या स्ट्रेस टॉलरेंस है। इसमें जो आपका गोलमैन के द्वारा जो क्या बोलते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस का मॉडल दिया गया, उसमें क्या है एक जो आपका एम्पैथी यानी कि परा परानुभूति है वो एक टर्म दिया गया है इसमें, ठीक है।
अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो जब ये आपसे सही नहीं पूछ रहा तो हमें पढ़ना पड़ेगा पूरा कि गृह विज्ञान का अध्ययन किसी व्यक्ति के जीवन की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद करता है। अ, किसी व्यक्ति के शारीरिक, भावनात्मक, सामाजिक विकास के बारे में ज्ञान मानव विकास के माध्यम से, एक सेकंड, माध्यम से प्रदान किया जाता है। संच-, अ, संचार प्रसार उपलब्ध संसाधनों की पहचान करने और उनको प्रयोग करने से संबंधित है। एक सेकेंड आप लोग रुकना। फिर हम लोग का फोर वाला है कि फोर वाला क्या है, खाद्य और पोषण का अध्ययन मानव शरीर एवं पोषक, मानव शरीर में पोषक तत्वों और उनके महत्व के बारे में ज्ञान प्रदान करता है। तो ये आप समझ पा रहे हैं कि क्या क्या है, ये बिल्कुल सही होगा क्योंकि क्या करते हैं गृह विज्ञान भाई जीवन की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद करता है और शारीरिक सामाजिक भावनाओं से सभी संबंध रखता है और खाद्य पोषण से तो डेफिनेटली रखता है। तो जो आपका थर्ड वाला बच गया कि क्या करता है, संचार प्रसार उपलब्ध संसाधनों की पहचान करने और उनका उपयोग करने से संबंधित है, समझ गया। तो ये वाला इसमें आपका सही नहीं माना जाएगा, यानी कि थर्ड नंबर ऑप्शन जो है आपका वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी हमारे सारे आप ये खत्म हो गया पेपर। इसके बाद हम लोग थोड़ी सी थ्योरी करेंगे कल परसों में जब भी टाइम मिलता है। तो तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए, सोइए, खाइए पीजिए, क्योंकि रात काफ़ी हो चुकी है, और पढ़ाई करते रहिए, क्वेश्चन जो भी मिले करते रहिए और रिवीजन ज़रूर करिए। बहुत ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में मत पढ़िए और बहुत ज़्यादा मत एकदम से बाल की खाल मत निकालिए, एक मोटा मोटा और स्मार्ट तरीके से आप पढ़िए, ठीक है। देखिए काम पढ़ने को तो हर कोई पढ़ता है, बट स्मार्ट तरीके से जो लोग पढ़ पा रहे हैं ना वो समझिए बाजी मार ले जाएंगे। एक बात ध्यान रखिए इस बात को, आपको स्मार्टली पढ़ना, ये नहीं कि आप दिन भर लगे पड़े हैं एकदम पोथी पूरा पढ़े जा रहे हैं, रिवीजन किए जा रहे हैं, है ना। बहुत ज़्यादा डीप के चक्कर में अपना समय मत बर्बाद करिए, ठीक है। और जी मान लीजिए कभी कभी ये भी होता है कि ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं प्रैक्टिस सेट में, या कहीं भी आपने ऐसा क्वेश्चन देख लिया, अब आप लग रहा है अरे बाप रे ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, अब आप उसके पीछे अपना घंटों बर्बाद कर दें। इस तरीके से मत करिए, उस क्वेश्चन को ढूंढिए स्मार्ट तरीके से, दो चार मिनट, दस मिनट, आधे घंटे ढूंढ लीजिए, पूछ लीजिए, गूगल कर लीजिए, नहीं मिल रहा है तो उसको कहीं नोट करके रख लीजिए, जब आप बिल्कुल फ्री हो तब आप उसको करिए, बीच में अपने पढ़ाई के बीच में ला करके उसको डिस्टर्ब मत करिए, ठीक है। तो चलिए इतना ज्ञान बहुत हो, बहुत हो गया। सभी लोगों को गुड नाइट और सोइए आप लोग बढ़िया और खाइए पीजिए, फिर ध्यान रखिए। Bye bye, take care.